हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग एक बहुत ही महत्वा पुर्ण वीडियो देखने वाले हैं जो मुंसी, सरदार, कूली और लेबर के बारे में हैं जी हाँ फ्रेंड्स यानि की लेबर, कूली, मुंसी, सरदार की सेलिरी क्या होती है और इनकी काम क्या क्या होता है यानि की लेबरों की और मुंसियों की और सरदारों की काम कौन कौन सा करना होता है और इन सभी पोस्ट में भरती हुए इंपलवाई का सैलेली कितने मिलती है और इनका पीफ कितना कड़ता है या नहीं कड़ता है और कड़ता है तो कितना कड़ता है तो भाई साथ कितना करता है P.F. यानि के टोटल चीज हम लोग आज देखने वाले हैं तो जी हाँ नमस्कार दोस्तो श्वागत है फिर से आपको अपना यूटूब चैनल भारत का भविश्य में तो फ्रेंट्स आप लोग अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब फटा फट लाल बटन दबा करके कर लें जी हाँ फ्रेंट्स केव कि मैं ऐसा ऐसा जो है वीडियो बार बार लाते रहता हूं तो फ्रेंट्स चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं फ्रेंट्स वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है आप लोग से अनुरूद है कि आप लोग अंत तक वीडियो को बीना एस्किप किये हुए देखिएगा तब ही जागर कि वीडियो आपको समझ में आए बाला है बी आरेम जी एसस में सबसे छोटा पोस्ट कौन सा होता है तो फिर्स आपको जैसा की पता ही होगा कि भारते रेल वे मालकुदाम स्रमी की शंग का सबसे छोटा जो पोस्ट होता है तो वह होता है कुली का जी अपना कुली आप लोग देखे हुएगा वह की बात करेंगे कि इन लोग की सैलरी कितनी मिलती है तो फ्रेंस आप लोगों को सायद पता होगा इनका काम आये हुए गुड्स यानि कि जो भी माल होता है या भेजते हुए मतलब आये हुए या भेजते हुए माल को जो है लोडिंग करना होता है अनलोडिंग करना होता है बस इससे ज्यादा कुछ नहीं होता है यानि कूली सिर्फ जो है लोडिंग और अनलोडिंग का ही काम करता है तो फ्रेंस कूली के बारे में आप लोग समझ चुके होंगे कूली का यहीं काम होता है लोडिंग करना और अनलोडिंग करना तो फ्रेंस उसके बाद हम लोग भाई होता है जो भी इनका जॉब प्रफाइल है लेवर का बहुत ही अच्छा होता है जिए फ्रेंट लेकिन भाइस आप गॉर्मेंट जब पैसा देगी तो थोड़ा बहुत तो सरीर को हिलाना ही पड़ेगा जी हम प्रेंट तो फ्रेंट देखिए जितने भी कूली होते हैं उनका देख भाल यानी की फ्रेंट्स जो भी कूली होते हैं तो उनको गाइड करना होता है लेवर का काम करता है कि यही का अब सदहरन करने आप लोग समझ्जें कि कुलि को कि में यहां पर बता दो यह कंफर्म करना होते हैं fed तो उसमें एक होता है 21 나 पर और मतलब 24 situations वह हम mình होते हैं तो उन्हीं से काम करना होता है हलाई तो की present मजे कि बात यहां पे यह है कि अगर माल गाली नहीं होती है अगर पट्री में इड़ होती है तो कूल होकर के बैठे रहना होता है बस यहीं कुछ और एक्स्टरा काम नहीं होता बहुत से लोगों को यह ड्कुल भी नहीं कराया जाए यह सब काम कूली कहीं रहता है तो मैं भता जो हुए यह पर और और उसर और प्रेंट्स जो सरदार हो जाते हैं? जी हां फिर्णट्स सरदार तो हम लोग सरदार के यहाँ पर परफाइल के बारे में देखेंगे तो सरदार काया क्या होता है? तो फिर्णट्स सरदार लेबर्स थोड़ा भहुत बड़ा पोस्ट होता है और बोगी Может कि cor反ουμε रिर्णी और 9 नोट पूक में नोट करना होता है यहनद नोट करके कि यह इतना फटा हुआ है इसमें का मतलब पदास सरदार का काम होता है और उसका एक रीपोट ढ़े शृद। तो यहां पर सरदार का और लेवर का और ıyorlar कोली का काम यहां पे खतम हो जाता है और friends हम लोग बात करेंगे कि यहाँ पर आगे क्याम जो है मुंसी का होता है तो friends मुंसी का क्या होता है यानि कि इससे आप लोग को असपस्ट हो ही गया होगा कि फ्रेंट्स सबसे छोटा पोस्ट कूली उसके बाद लेवर उसके बाद फ्रेंट्स जो है यह सरदार होते हैं उसके बाद जो है मुंसी होता है तो फ्रेंट्स अब रही बात मुंसी की तो भाई साहब मुंसी साहब बड़े पोस्ट हो गए हैं जी है फ्रेंट्स यानि कि सर रहा है मालगड़ी जुभी मालगवद्दाम है उसमें क्या चल रहा है क्या हो रहा है पुरा रिपोर्ट mm को जो हैं सर्दारों से मांगना पर तया सर्दार लेखर पर रिपोट Сब्ड़र West और वो जितना रिपोर्ट होते हैं वो अपना मतलब आगे के सेनियर को मुंसी जी बढ़ा जिते हैं यानि कि आप लोग सधारन भासा में यह समझ सकते हैं कि मुंसी का काम जब फाइनेंसियल तरीके से इनका काम करते हैं मुंसी जी असान भासा में आप लोग यह समझ सकते हैं तो tehdorn सरदार और मुनसी मैं बता दूंग यहां पर अगर बाद में सॉर्य फ्रेंड यहां पर अगर इनकी पोउस्ट की बात के जाए तो किस काटेजरी में कौनındला पोउस्ट आता है तो सरदार और मुनसी जो है फ्रेंड्स Jew depuis Αर उनपर авगारान जोड़ writer का जाब है आप लोगों को समझ में आ गया होगा ग्रूप डी कटेगरी का जौब जो है लेवर होता है और फ्रेंट्स आप लोगों की सभी यहां पर confusion यहां तक दूर हो गया होगा और फ्रेंट्स इससे रिलेटर अगर आपके पास कोई भी डाउट रह गया हो तो comment करके आप लोग पू लेकिन फ्रेंट्स यहां पर हम लोग एराउंड में सेलरी हम लोग जाने के याने की लगभग हम लोग सेलरी यहां पर जानने का प्रयास करेंगे तो फ्रेंट्स यहां पर कूली लेवर और सरदार और मुंसी तो सबसे पहले हम लोग कूली की बात करेंगे यहां मैं बता द करने वाला है तो कूली की बात करें तो यहां फे आपका यह अलग हो जता है तो यहां पर यहां отправ पर प्रतिय कबुरा यहां पही civ Os सबीं करते बार्व क्यों को नहीं बता सकता है तो मैं एरान मस बता रहूंग 20 से 22 हजार कोई नए छील सकता है लेवर की से रेयों को और रही बात यहां पर सर्दार की सेलरी तो सर्दार की सेलरी मैं बता दूं सर्दार की सेलरी जो भी होगा वह 25-28,000 यहां पर मुंसी की सेलरी कितनी रहेगी कि तो फ्रेंल्ण मुनसी की सैलरी यहाँ पर आप लोग यहाँा पर नूbto पोस्ट है तो इसलिए एराउंड तीस से पचीस से तीस जार के बीच में दोनों सरदार और मुंसी की सेलरी यहां पर रहने वाली है तो आप लोग बाकी अपनी राय जो है कमेंट करके जरूर बताएं जी है तो फ्रेंट अगर वीडियो पर पहले बारत वीडियो को लाइक कर लिए चलिए फ्रेंट मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाय टेक यार जाहिन जैवारत